दोस्तों तूलसी का पौधा भारत के लगभग हर घर में पाय जाता है। दोस्तों इस वीडियो से आपको बहुत जानगारी मिलेगी तो इस वीडियो को पुरा अन तक जरू देखें। तूलसी का प्रयोग वैसे तो आईरवेद में बहुत से तरीकों से किया जाता है लेकिन सबसे आसान और सबसे बढ़िया तरीका है। दोबा उठते ही तीन से चार तूलसी के पत्तों का सेवन खाली पट करना। क्यों खाली पट अगर तूलसी का सेवन किया जाय तो वो किसी अमरित से कम नहीं है। ध्यान रहे कि तूलसी को बिना चबाए खाना है। देरसल तूलसी के पत्ते में भारी मात्रा में आरन और मरकरी पाय जाता है तूलसी के पत्ते चबाने पर ये तत्तू हमारे मुह में घुल जाते हैं और ये दोनों ही तत्तू हमारे दातों के सेहत और सुन्दता के लिए नुकसान दायक है इसलिए तूलसी के पत्ते को बीना चबाए गटक जाएं तभी आपको पूरा फायदा करेगा इसके सेवन करने से शडीर में कभी भी बुखार नहीं होता यह चेहरे को चमकाती है स्कीन रिलेटेड प्रॉलम में तूलसी बहुत ही फायदेमन होती है इसके इस्तमाल से कील मुहा से खत्म हो जाते हैं और चेहरे चमकने लगता है तूलसी गंदर ऐसे गुण मौजूद होते हैं कि यह बैक्टरिया को आसपास भटकने भी नहीं जिता याने की बैक्टरिया जो हमें बीमार करती है वो उस घर में नहीं आती ही जिसे घर के आंगन में तूलसी होती है इसलिए तूलसी केंसर अगर रोज करते हैं तो जिन् है इस कारण से यह आपके श्रीर को कभी भी बिमार नहीं लगने देती इंसान की श्रीर को बिमारी तभी लगती है जब हमारा श्रीर इन विमारियों से लड़ नहीं पाता तो अगर अपने इमिल्टी को बुष्ट करना चाहते हैं तो तुलसी का सेवन हर रोज खाली पिट कर सफेद दाग जाईयां कील मुहां से आधी हो जाने पर तुलसी के रस में बराबर मातरा में नीम्बू का रस मिलाकर 24 गंटे तक धूप में रख दीजे और थोड़ा गाड़ा हो जाने पर चेहरे पर लगाईए इसके रोजाना प्रयोग से जाईयां काले ताग धब्बे की में फाहरा बेता हो जाता है और में करता है दोस्तों धूमरपान चुदाने में यह मदद करती है तुलसी प्रस्ति ये गुण है तो इसलिए तूलसी का सेवन जरूर करें आप तूलसी खाली पिट खा सकते हो या फिर तूलसी वाला दूर्ब पी सकते हो नहीं तो आप तूलसी का बहुत बहुत धन्यवाद